स्टुडेंट्स कैसे हैं आप लोग आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास 12 का एलेक्ट्रिक चार्जेजन फिल्ड का लास्ट टॉबिक किसी भी सॉलिड स्पेर से एलेक्ट्रिक फिल्ड निकालना सिखेंगे इससे पहले हम लोगो ने किसी स्पेरिकल सहल मतलब खोकले गोले से एल तो आज का टापिक है वह है एलेक्ट्रिक फिल्ड यूटू चार्ज्ड नॉन कंडक्टिंग स्पेर मतलब कि एक सॉलिड स्पेर जैसे यह लेकिछालों की लड्डू है मोती चूर का लड्डू सॉलिड रहता है न अंदर तक भरा होता है तो इस ऐसे स्पेर से मैं के सलेवस में यह नहीं है अगर मैं स्टेट बोड की बात करों उत्राकन बोड की उत्राकन बोड के सलेवस में अजर्ट बोड की बात करों उनके भी सलेवस में है तो suppose that we have a solid spare of radius capital R and if we give charge plus Q on that solid spare तो R radius के spare को जब मैंने plus Q charge दिया तो तो चार्ज क्या होगा आप सॉलिड है तो पूरे के पूरे स्पेर में चार्ज यूनिफर्मली डिस्टिब्यूट हो जाएगा दूसरा इसकी surface पर पता कर सकते हैं और तीसरा इसके inside पता कर सकते हैं तो पहला heading डाला मैंने electric field outside the solid sphere जैसे आप लोगों ने hollow sphere के लिए पढ़ाता है ऐसा ही यहाँ पर भी होगा बट अगली last वाली condition change रहेगी तो ठीक है तो मुझे outside पता करना है तो suppose that मैंने इस solid sphere से इसके बाहर इस p point पे electric field पता करना है p point पर पता करना है तो इस solid sphere के center से p point तक की distance यह r बोल देता हूँ क्या बोल देता हूँ r clear हो गया सबको ठीक है अब इस p point पता करना है तो मैंने बोला हम लोग क्या पढ़़एं अब मैंने इस P point पर अगर electric field पता करना है तो P से जाने वाली है Gaussian surface या फिर एक closed surface ले ली ठीक है अब P पर electric field पता करना है तो देखो पहली चीज़ तो मैं आप लोगों को एक बात बता हूँ यह positive charge है तो positive charge से जो electric field रहता है वो क्या रहता है perpendicular outward जाता है तो यह इस तरीके से दिखाया अब इस P point पर एक छोटी सी surface ले लेता हूँ बच्चों मैं ठीक है यह P point पर एक छोटी सी surface ले लेता हूँ इसका जो area vector है वो ds ले लेता हूँ अब मैंने outside this pair पता करना है कहाँ पर at P point पर बता करना है ठीक है तो निकालना सुदू करते हैं देखो आप लोगों को मैंने electric flux का formula बता है था electric flux phi equal to कितना होता है e vector dot ds vector होता है na closed surface है तो closed integral लगा सकते हो खेर अब इतना लिखते नहीं है e dot ds खोलो के तो कितना आएगा e ds cos theta ज़ांगो first circle zero degree हो जायगा to cos theta की जगे कितना आ जायगा zelfाइग और 1 तो इसकी जगे क्या रख सकते हैं यहां पर रख ढ़ दिया once 1 से e into ds को multiply करोगे e into ds आएगा e बहार ले सकते हो तो e बहार ले लिया integration of ds 5 ds यह छोटी सी surface है इसको integrate करोगे तो पूरी surface का area निकलेगा न तो यहाँ पर लिख लेता हूँ integration of dx equal to x same integration of ds equal to s s equal to कितना area area किसका यह जो Gaussian surface है तो इसका area कितना है बताओ तो radius कितनी है Gaussian surface की small r तो square का area कितना होता है 4 pi radius का square तो कहीने कहीं integration ds की जगे s, s की जगे 4 pi r square रख सकते हो तो 5 equal to आगया e into 4 pi r square देखो gauss की application पढ़ए हैं तो gauss formula तो आना चीए तो लिखता हूँ according to gauss gauss की application क्या केती है किसी भी Gaussian surface के around जो charge रहता है कितना है charge q तो 5 equal to q upon epsilon not रख दू 5 की जगे रख देता हूँ q upon epsilon not equal to e into 4 pi r square देखो यह 4 pi r square को यहाँ बेजो तो सिर्फ e बचे का न e equal to कितना आ जाएगा तरीके से लिख देता हूँ इसको यहाँ बेचके 4 pi epsilon not एक सा लिख लेता हूँ 1 upon 4 pi epsilon not q upon r square तो ctc बात है कि जो outside है किसी भी solid square से बाहर किसी भी pointer अगर आप लोगों ने electric field पता करना है तो वो कितना होगा 1 upon 4 pi epsilon not q जो square का charge है upon उस square के center से जहाँ पर तक पता करना है वहाँ तक की distance का square clear हो गया और यहाँ से यह भी पता चलता है कि जो outside है e outside कह सकते हो यह constant है q constant है तो directly proportional to किसके होगा 1 upon r square ठीक है तो outside जो electric field है distance के square के inversely proportional है यह भी कह सकते हो clear हो गया तो outside निकालना आगिया अब देखो इस solid square आप लोग के syllabus में है नहीं वैसे मैंने इससे पहले hollow square में पूरा detail में बता है अब मैं पता करूंगा surface पे तो electric field at the surface of the solid square surface पे पता कर रहा हूँ at the surface of the square कि किसी भी square के surface पे electric field कितना होता है यह पता करना है मुझे तो देखो surface पे पता करना है देखो outside पे पता करना था तो कैसे पता किया center से outside तक की distance कितनी है वो निकल गया equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 q upon r square तो surface पे पता करना है चलो surface में कहीं तो पता करना होगा नə तो एक काम करते है आउट-सइड वांद फीगर बिटा देते है । ठीक है क्योंकि सी जरुआट पड़एगी आई क्योंकि अम-ने बना लिया आये काम कर है ठीक है तो इसका area vector इससे perpendicular बाहर को गया as well as positively charge spare तो इससे electric field भी कहा को गया बाहर को तो surface पर पता करना है वही चीज दुबारा से करोगे 5 equal to e into ds करोगे फिर into ds e ds cos theta आएगा theta 0 हो जाएगा तो e ds फिर integration of ds करोगे तो radius कितनी small r किसे गया है capital r तो सिर्फ इतना अंतर है कि जितना outside में small r था लेकिन surface के लिए radius कितनी है capital r तो लिखता हूँ सीधे लिखता हूँ बच्चों क्योंकि आप पुराने topic में जाके देख सकते हैं कैसे होता है गरके तो same as about लिख देता हूँ इससे पहले वाला था जो तो e surface पर कितना आ जाएगा surface पर आ जाएगा 1 upon 4 pi epsilon 0 q upon देखो surface तक की distance कितनी है capital r है बस इतना अंतर आएगा कि small r के बदले कितना आ जाएगा capital r तो किसी भी solid square की surface पर जो electric field है वो हता है 1 upon 4 pi epsilon 0 q upon capital r square ठीक है अब सबसे important है inside बहुत important है इस topic में ठीक है तो इसी के लिए topic मैंने पढ़ाया क्योंकि surface और outside तो आप लोग निगाल सकते थे आप inside में important क्यों है वो भी बताएंगे तो तीसरा part electric field inside the solid sphere inside पर पता करना है figure मीटाते हैं कहीं पर तो पता करना होगा न तो इस solid sphere से इसके अंदर पता करना है electric field नहां देखना पर अब कैसे पता करते हैं यह एक मेरा solid sphere है जिसके radius आ रहा है मुझे इसके अंदर यहां पर पता करना है देखो बच्चों यह यहां पर पता करना है तो यह पुआं deficiency पता करना है तो इस से जाने वाला एक Gaussian surface बनाना पड़ेगा तो सबसे पहले मैंने इस प्राशियन सर्फेस ड्रोग कर ली ठीक है clear है ठीक है inside पता करना है तो कहां पर पता करना है तो एट टी बोल देता हूं हाँ अब आपसे एक कुश्चन पूशता हूं अच्छा टी पोइंट पर पता करना है तो ये लिख दिया अब टी पोइंट तक की कुछ तो डिस्टेंस होती होगी न तो suppose that मैंने किया ये टी पोइंट तक की जो डिस्टेंस है इसको x ले लेता हूं क्या ले लेता हूं x और जो इस पेर है इसकी रेडियस क्या लिए मैंने capital R लिए ठीक है तो इस पेर की रेडियस capital R और आज मैंने इसके अंदर टी पोइंट पर पता करना है तो उससे जाने वाला एक Gaussian सर्फेस ले ले लिए जिसकी रेडियस कितनी है x है यहां तक कोई दिक्कत नहीं होनी चीए अब आप लोगों से एक question पूस्ता हूँ यह एक पूरा का पूरा पिज्जा है इस पिज्जा में से आप लोगों ने अगर इतना हिस्सा खा दिया है पिज्जा हतना था पूरा का पूरा अगर इस पिज्जा में से आप लोगों ने इतना हिस्सा खा दिया है तो बताओ अब आपके पास कितना हिस्सा बचेगा सिर्फ आपकी बार इतना हिस्सा ही तो बचेगा आया सभी मैं इसका मतलब क्या कहना चारह हो सुनो यह बड़े से इस पेर का चार्ज क्यू है यह बड़े से इस पेर का चार्ज क्यू है जब आप इसके अंदर t-point पे जाओगे तो t-point से बनने वाला इस प्यार सिर्फ इतना ही तो होगा तो इस टी पोइंट से बनने वाले स्प्यार का चार्ज कितना हो जाएगा बदल जाएगा नहीं बदल जाएगा तो Q-डाइस हो जाएगा और एक बात ध्यान अगना कि Q-डाइस की वेलिए less than होगी Q वही चीज है एक बड़ासा पिज्ज को खाखागे में यहां पहुँच गया तो मिलने सिर्फ इतना पिज्जा बचा तो पिज्जा का साइज क्या हो गया कम हो गया तो यह पिज्जा का साइज अगर क्यू था खाखागे जब इतना बचा तो इसका साइज क्या हो जाएगा Q-डाइस और नए पिज्जा का से थोड़ा सा क्या होगा कम तो q dash less than क्या लेका क्यू और q dash कि इसका charge है x radius के spare का इतना आप लोगों को आना चीए ठीक है तो अब करना सुरू करते हैं फिकाम हां तो यह जो टी-point से जो spare देखे रहा है ना इसका एक छोटा सा हिस्सा ले लेता हूँ देखो बच्चों यह दुबारा से होई तो इसका जो area vector इससे perpendicular बहार को जाएगा और positive charge है तो जो electric field है वो भी कहां को जाएगा बहार को जाएगा तो theta कितना आएगा 0 तो since लिखते हैं phi equal to कितना होता है integration of e vector dot कितना होता है density दी इस vector open कर लेते हैं तो फाई equal कितना होता है गां графics यह दी एक्णोर लेता है तो टी अहां से फाई equal to डुल कितना होता है विदि यह सब mutta क्रान कितना होता है वादा बहार इस कितना होता है यह कॉसरीविधिक लेक्वियू गहार यहां से फाई तो बताओ integration of ds कितना हो जाएगा s आज बताओ ds क्या है अंदर वाले square का छोटा सा हिस्सा तो छोटे से इससे को अगर integrate करोगे तो पूरे की पूरे छोटे square का area आएगा तो s क्या है area of small square और बताओ इस small square का area कितना है बताओ जड़ा 4 pi radius कितनी है इसकी x ली है मैंने बच्चा हो तो x square आएगा ठीक है तो 4 pi कितना आएगा x square तो यहां से आजाएगा 5 equal to e into 4 pi x square इसको equation number बोल देते है 1 अब मैं बताताओ कि 5 की value कितनी होती है 5 कौन सा flux है बताओ इस अंदर वाले हिस्से से जाने वाला तो 5 equal to कितना होता है q upon कितना होता है epsilon 0 सबको पता है न लेकिन न बताओ जब मैं t point पे पहुंचाओ तो मेरा सिर्फ इतना square बचा है और इतने square का charge q है या q dash है q dash है q नहीं लिखोगे इसको आज क्या लिखोगे q dash q dash मतलब जो इतना छोटा सा square है उसका charge तो रख दूँ तो यह आ जाएगा q dash upon epsilon 0 equal to e into 4 pi x square यहाँ पर जड़त नहीं पड़ी equation 1 की ठीक है तो इतना जिया आप इसको थोड़ा सा open करते है यह इतना हिससा मिटा दिया मैंने बच्चो क्योंकि आप लोग back जा सकते हो है ना e निकालते है यहाँ से तो यहाँ से कितना आएगा फिर e equal to इसको इधर बेजोगे तो 4 pi epsilon 0 एक साथ देलो तो 1 upon 4 pi epsilon 0 q dash upon कितना आएगा x square x तो चलो ठीक है छोटे वाले square की radius का square है लेकिन इसमें q dash क्या है बताओ तो यह जो q dash है ना इसमें q dash है charge यह छोटे से square का तो बच्चो यह charge तुमें पता होगा क्या नहीं पता होगा q dash आप लोग को पता नहीं होगा क्योंकि देखो ना मैंने t point यहाँ लिया है volume charge density row equal to कितना होता है बताओ charge upon कितना होता है volume तो लिखता हूँ for small square of radius x x radius वाले square के लिए कितना हो जाएगा उसके लिए हो जाएगा row equal to x radius के square का charge कितना है q dash और x radius के square का volume कितना होगा square का volume 4 by 3 pi r की जगे कितना आ जाएगा x का cube तो यहाँ से q dash निकालो q dash equal to आएगा rho into 4 by 3 pi x का cube तो यह रख दें फिर तो लिखता हूँ using इसके बाद value of q dash in equation 1 तो use करते हैं बच्चों देखना तो e equal to आ जाएगा 1 upon 4 pi epsilon 0 यह q dash की जगे यह value रखता हूँ कितनी है rho into 4 by 3 pi x का cube upon x square x square से x cube कितने time cancel x time cancel तो e equal to कितना आएगा देखो अच्छे से लिखता हूँ 4 से 4 cancel pi से pi cancel तो यह कितना आया rho x upon कितना आया 3 rho x upon कितना आया 3 और साथ में epsilon 0 भी बचा है तो कहीने कहीं किसी भी solid square के अंदर किसी भी point अगर आप लोगोंने electric field निकालना है तो उसका formula होता है 1 upon 3 epsilon 0 rho उस solid square की volume charge density into x क्या है उसके center से जहां तक पता करना है t point तक पता करना है तो t point तक की distance अब क्या होता कभी-कभी rho की value हमें पता नहीं होती है तो rho की value हमें पता नहीं होती है तो rho को इसी equation को दूसरे तरीके से लिखना सिखाता हूँ तो तुम्हें पता है कि for whole square पूरे square की बात करते हैं अगर for whole square rho equal to कितना होता है पूरे square का चार्ज कितना है Q और charge upon volume पूरे square का volume कितना होगा 4 by 3 π कैपिटल आ रहा square के radius तो आएगा Q upon 4 by 3 π आर cube तो कहेने कहीं पूरा जो whole square है उसके लिए rho की value इतनी होती है तो ये value कहां रख देता हूँ फिर equation 2 में रख देता हूँ तो using value of rho in equation 2 using value of rho in equation 2 खाली लिखने का तरीका है तो inside the solid square या तो ये ले लो inside इतना होता है या फिर rho की जगे ये value रख सकते हो कितनी rho की जगे रखोगे Q upon 4 by 3 pi capital R cube rho की value रख ली into x upon कितना है 3 epsilon 0 ठीक है ऐसा करने से क्या हो रहा है देखो बच्चों 3 से 3 के एंसिल हो गया और कुछ नहीं के एंसिल हुआ तो ये inside equal to कितना है देखो 4 pi epsilon 0 1 upon 4 pi epsilon 0 7 ले लिया और यहां पाया Q x upon capital R Q तो ये भी कह सकते हो कि किसी भी solid spare के अंदर जो total electric field होता है वो इतना होता है ठीक है यहां से एक बात पता चल दिये मुझे देखो इसमें क्या क्या चीज constant है ये constant है Q solid spare का charge है वो constant है R solid spare की radius से ये constant है तो कह सकते हो कि E inside किसी भी solid spare के अंदर जो electric field होता है वो directly proportional to किसके होता है X के X के है center से उस point तक की distance इतना ज़्यदा X बढ़ेगा उतना electric field बढ़ेगा ठीक है तो अब graph दिखा देते हैं और इसको complete कर देते हैं इतना आया ना आप लोगो ठीक है तो कुछ एक बात है मैं पहले लिख देता हूँ फिर आप लोगो एक graphical representation बता देता हूँ ठीक है लिख लेता हूँ graph between E and R distance के साथ कैसे electric field वैरिव करता है solid spare के लिए ये चेक करता है तो suppose that पहले मैं एक solid spare बना लेता हूँ ये मेरा solid spare है ये इसकी distance R इधर को बढ़ डी है और ये जो Y axis है इसको electric field के axis ले लेता है ठीक है अब मैंने आप लोगों को बताया था ये इसकी और ये spare है तो spare की radius capital R है तो यहाँ तक की distance capital R होगी ध्यान लगना और यहाँ पर को देखो capital R से अंदर अगर आप जाओगो तो आपने distance X लिए है तो यहाँ distance X होगी और X की value less than capital R होगी clear हो रहा है ना ठीक है तो अब देखना जाना कुछ बात है since जो electric field होता है inside inside directly proportional to X के होता है ये तो बोलाता ना मैंने directly proportional to X या फिर कह सकते हो value जो निकली थी हो मैं तो मिटा दिया तो directly proportional का मतलब क्या होता है पता हो directly proportional का मतलब है कि जैसे ऐसे X जो distance है यहाँ से यहाँ तक की distance X ही तो है यह बढ़ेगी तो electric field बढ़ेगा तो कहीने कहीं जो graph है कैसा आना चीए देखो और यहाँ से ऐसे आना चीए कुछ इस तरीके से कि जैसे ऐसे X की value आप लोग बढ़ाओगे तो यह जो electric field है यह भी धीरे-धीरे क्या करेगा increase करेगा clear हो गया? ठीक है तो इसको कुछ ऐसा बनाते है पहले हाँ ऐसे दिखा दो तो जैसे जैसे मैंने बोला X distance बढ़ेगी वैसे जैसे electric field बढ़ेगा क्योंकि यहाँ पर आप लिख सकते हो E inside directly proportional to X और जैसे ही आप surface की बात करोगे तो surface का बात है बताओ जब R radius होती है तो यह surface वाला इससा है तो E surface के लिए हमने निका ला था Q upon R square तो surface पे जो value है इतनी होती है तो लिख लेता हूँ कि E surface equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 Q upon capital R square surface के बात outside के लिए क्या था बताओ बच्चों outside पहला निकाला था E outside मैंने बोला था directly proportional to 1 upon R square मतलब inversely proportional to R square भी कह सकते हो इसका मतलब R की मेली उबड़ेगी तो यह घटेगा तो outside के लिए मेरे खेल से graph ऐसा आना चीए ऐसा आना क्या चीए आएगा ठीक है क्योंकि यह है तो इसको लिख लोगे कि small r greater than capital R या इसको लिख सकते हो E outside ठीक है यह होता है equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 निकाल लिया था Q upon R square तो यह बहुत बार आया बच्चों intrinsic exam में graph कि किसी भी solid non-conducting sphere के लिए graph दिखाओ electric field और distance में तो उसके अंदर मैंने बोला electric field directly proportional है तो increase करेगा R radius पे maximum फिर decrease करेगा तो यह आज का topic था बहुत कीमती था सलेबस में नहीं है लेकिन